दुनिया के सबसे बड़े cruise ship Icon of the Seas का ट्रायल पूरा हो चुका है। यात्री अगले साल फरवरी से मियामी में इस पर यात्रा कर सकते हैं। Icon Of The Seas इस समय दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज जहाज है। 27 जनवरी को यह जहाज पहली बार समुद्री यात्रा पर निकलेगा। इसमें क्रूज शिप में एक साथ 7,960 लोग यात्रा कर सकते हैं। इसकी लंबाई 1200 फीट है। इस जहाज में कई तरह की फैसिलिटी है। इसका ऑफिशियल ट्रायल पूरा हो चुका है। बता दें कि Icon of the Seas Titanic से कई गुना बड़ा है। Titanic की जिस समय लॉन्चिंग हुई थी, उस समय वह दुनिया का सबसे बड़ा जहाज कहलाता था। Titanic की लंबाई करीब आठ सौ बयासी फीट थी। सत्रह मंजिला इमारत के बराबर उसकी ऊंचाई थी। दुनिया के सबसे बड़े cruise ship Icon of the Seas के ट्रायल्स फिनलैंड में हुए। अगर इस जहाज की कई खासियत की बात करें तो Icon Of The Seas की लंबाई तीन सौ पैंसठ मीटर है। इस जहाज पर एक साथ 5610 पैसेंजर और 2350 क्रू मेंबर एक साथ यात्रा कर सकते हैं। ट्रायल के दौरान 450 स्पेशलिस्ट्स ने चार दिन तक जहाज के main engine, propeller, noise levels, bow आदि की चेकिंग की। पूरी तरह चेकिंग के बाद ही जहाज शिपयार्ड वापस लौटा। इसमें समंदर में चलने वाला सबसे बड़ा वाटर पार्क है। इसमें छह वाटर स्लाइड्स लगाए गए हैं। सात फुल साइज स्विमिंग पूल हैं। फैमिली के लिए एक्वा पार्क और स्विम अप बार की सुविधाएं हैं। यात्री अगले साल फरवरी से मियामी में इस पर यात्रा कर सकते हैं। पूर्वी और पश्चिमी कैरेबियन होते हुए सात रातों तक इस क्रूज जहाज पर रह सकते हैं। पहली समुद्री यात्रा के लिए सारी सीटें फुल हो चुकी हैं। रिलैक्स करने के लिए सात पूल और नौ वर्लपूल भी इस पर मौजूद है। Icon Of The Seas के बीच डेक में रॉयल कैरेबियन का पहला ड्यूलिंग पियानो बार भी होगा। जहाज पर 28 तरह के कैबिन हैं। एक कमरे में तीन माइनस चार लोग रह सकते हैं। ज्यादातर कमरों में बालकनी भी मिलेगी। Icon Of The Seas का पहला सफर मियामी से शुरू होगा। ये शिप सात रातें समुद्र में गुजारेगा। क्रूज के लिए टिकटों के दाम अलग अलग हैं। सबसे सस्ती टिकट एक लाख उनतालीस हजार सात सौ सात रुपये की होगी। शिप पर यात्रा करने के इच्छुक रॉयल कैरेबियन की वेबसाइट पर विजिट कर टिकट और अन्य जानकारियां हासिल कर सकते हैं।